तो कैसे हैं आप सब आज आज यहां बारिश हो रही है मौसम अचानक से बदल गया है और बारिश रुखने के बाद जो है काफी ठंड पढ़ने वाली है बच्चे सब खास रहे हैं और यहां बच्चों को कोई ठंडी नहीं लग रही है सब दम मस्त एंजॉय कर रहे है यह होता है बच्चपन का एंजॉयमेंट आरे सफाई कर रहे हो करो गोल गोल की जाती है सफाई ऐसे कैसे होगी ए क्या कर रहे हो देखाओ कौन कौन है गिरना है तुम लोग को तो आँख खुलते ही बच्चे पहुंच गए हैं यहां पेर पर पस खेल चाहिए इन लोगों को और यह देखिए सुबा का मौसम हलकी हलकी धुन और यहां देखिए आग जल रही है मौसम का लुट्फ उठाते वे चुटका जो है वो शर्माते वे मेरा व्लॉग देख रहा है हम दो हमारे चाल जाने से पहले जो है मैंने सुचा क्यों ना आप लोगों को दिखा दू आज के कहां से मेरी शादी हुई थी तो मेरी शादी यहीं गुदाम से ही हुई थी तो जो जो जगा है जो घर है मैं आप लोगों को जो है आज वहां लेके चलती हूँ गुदाम पे वह टोटल पांच घर है तो गुदाम पे जो है वह बस पांच घर है और उसमें से एक घर हो है हमारी पप्पा की नानी का जो कि अभी बंद रहता है तो जो है उसी घर से मेरी शादी हुई थी तो मैं आप लोगों को आज वो घर दिखाऊंगी दिखते हैं क्या कंडिशन में है तो पाँच घर जो है वो इंटरकनेक्टेड है एक के अंदर एक दर्वाजा मिला हुआ है और बारिश हो रही है यह देखी यह बाहर का जो है व्यू है और यही है न जिकरा यही है वो घर जहां से जहां से हमारी शादी हुई थी यही वो घर है और जिक्रा हमारे ख्याल से हम यहीं बैठे थी ना तुम नहीं थी अच्छा हाँ तुम नहीं त्यहेरा थी आम उज्याद ऐसा ही आरहा है कि यहीं पर जो है मैं बैठी थी और उपर सबसे बहले उपर हम गये थी उपर चलते है ऑक्ष़ ओके ऐसी चलते हैं उपर चलके मैं आपको दिखाती हूँ कहां मैं तयार हुई थी क्या है तो उपर चलते हैं तो कंडिशन बहुत बुरी है इस तरह की कुछ कंडिशन है यहां और बहुत डर डर के हम लोग आ रहे हैं यहां बस यही रूम था अंदर जाने के लिए डर लग रही है मैं और मेरी नंत की वेटी हम दोनों लोग आएं बस तो यह जो रूम है बस मैं जूम करके दिखा देती हूँ अंदर नहीं जाओंगी इसी रूम में मैं तयार हुई थी और यहीं बाहर बैठी थी तो यहीं से हुई थ अधि मेरी शादी बस अंदर नहीं जाते हैं पतनी कौन अंदर बैठा होगा तो मेरी जो है एकदम निराली शादी थी हम लोग जो है बॉम्बे से आये थे और सब रहात मेरे नाना की घर हम लोग रुके थे और वहां से मैं ऐसे ही आ गई थी यहां पे मतलब बिना तयार हुई थी तो बारात बारात आई नहीं थी मेरी तो सब बहुत मदा खुड़ा रहते के मैं ही खुद बारात लेकर आई थी अपनी कहां पे देखाओ अटो देखें इसकेलेटन कहां जा रही है चल जा तो जी यहां से गुजरते वे हमें ये पेड दिखा और ये पेड भी जो है पापा की जो नानी है मेरे और उनके जो पीछे जमीन है वहीं पे है ये पेड और जो है मुझे ये जूला दिखा इतना जबर्दस सा देसी जूला बहुत ही इसको हर पल को यहां एंजोई करते हैं इतना अच्छा लगता है यहां जो यह चाहेगा ना फिर वापस जो है हमेशा सिर्फ यादे रहे जाती है तो हर पल को जो है यहां लोग एंजोई करते हैं मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुण रहये मैंने किसमत की लगी रो से मिले हो तुम हमको ये देखे जो हम लोगों की जो है जो जो बाग है वहाँ पर अब कलम लग रही है आम की तो एक आम पर जो है कई तरीके के जो है तो है उसको लगा रहा using हमारे मौजब भाई यां यह हमारे klasm होगा करते हैं थोड़े बुड़े लगते हैं मैं लेकिलिदुम दिछॉ और लेकिन ग्लाफटी Takes लिए आखने वहा पेड है और इस पे फल बहुत लेट आते हैं मतलब 7-8 साल बाद आएंगे इस पेड लेकिन अगर ग्राफ्टिंग सक्सेस्फुल हो जाती है तो next year उसके फल आ जाएंगे और सबसे interesting thing यह है कि एक ही पेड पे different variety of fruits आएंगे जैसे मतलब हम लोग ने इस पे अब जो यह लगाया है इस पेड पे निकलेंगे दसेरी, चौसा, लंगडा और भी बतनी कौन सा variety of mango निकलेंगे तो सबसे पहले जो है हमें क्या करना है mature plant की जो branch है जिसको bud stick कहते हैं वो लेना है और उसे काटना है V-shape में और एक sharp cut लगाना है इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं sharp cut लगाके जो वो stick है उसको इसमें डालेंगे अच्छा यहां याद रखिए कि knife बहुत ही clean होना चाहिए अगर हो से की तो इसे sterilize कर लें sanitize कर लें ताकि इस पे जो है कोई germs या bacteria ना रहे अब जो है जहां हम लोग ने जोड़ा है वो branch को वहां पे grafting tape से अच्छी तरह लपेट लेना है tight इकदम ताकि जो है इसका जो है जो है जो है जो है जो है जो है मस्बूत रहे और यहां पे जो यह बढ़ है इस पे जो है new पत्ती निकलेगी यहीं से अब जो है इसको हम लो जो है कि मौस्टर इसके अंदर जाना नहीं चाहिए और यह मौझण भाई निया डबल प्लास्टिक लगाए हैं ताकि इसमें मौस्टर ना जाए जब पत्या निकलना स्टार्ट हो जाएंगी न तब जो है हम लोग यह प्लास्टिक निकाल देंगे mostly 24 days के बाद new shoots निकलना start हो जाते हैं और सबसे अच्छा grafting का time जो होता है वो होता है June का क्योंकि June में humidity बहुत जादा होती है और इसको humid चाहिए होता है तो बहुत successful grafting होने का chances रहते हैं तो ये देखिए सारे जहां-जहां हम लोग ने grafting किये हैं उसको प्लास्टिक से लगा के cover कर दिये हैं बस अब एक साल के बाद देखीगा इसमें कितनी जबरदस तरह-तरह के 7 varieties के जो हैं आम निकलेंगे एक ही पेड में है ना कमाल की बाद तो friends आज का वीडियो में यहीं एंड करती हूँ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब और टोंट फगेट तो प्रेस बेल आइकन कल मिलते हैं तब तक के लिए लाहाफिज